रजिस्थान के सभी इलाकों में पंडित दीन दयाल उपाध्याई की जैनती मनाई जा रही है पंडित दीन दयाल की जैनती पर जैपुर का धनक्या गाउं, वीजेपी और रसेस के लिए एक तीत स्तल के रूप में उभरता हुआ दिख रहा है इसका कारण है कि धनक्या में बना पंडित दीन दयाल उपाध्याई का राश्च्रिय समारक, इसमारक की एहमियत इसलिए भी है क्योंकि ये समारक पंडित दीन दयाल के बच्पन की यादों से जुड़ा हुआ है आपको बता दें कि पिछले कुछ वर्षों में जैपूर के धनक्या गाउं की फिजाब बदल गई है अब राश्च्रिय पटल पर लोग धनक्या को पहचानने लगे हैं और इसका श्रेज आता है पंडित दीन दयाल उपाध्याई को पंडित जी को दुनिया से आलविदा कहें तो काफी समय हो गया लेकिन उनके व्यक्तित्व और कृतित्व ने उनके जाने के बाद भी धनक्या को विशेश पहचान दिलाई है 25 सतंबर 1916 को मतुरा में जन में पंडित दीन दयाल उपाध्याई का जन धनक्या रेलवे स्टेशन पर बने सरकारी क्वाटर में हुआ था पंडित जी के नाना चुनिनाल शुकला यहाँ पर स्टेशन मास्टर थे और पिता के अलपाईू में ही निधन के बाद पंडित दीन दयाल उपाध्याई अपने नाना के साथ ही